Hello friends, welcome to Desi Tadka with Amita. तो आज मैं आपके लिए लाई हूँ, क्योंकि विंटर सीज़न चल रहा है तो मटर की टिक्की की रेसिपी जो आपको बहुत ही पसंद आएगी तो वीडियो को ज़रूर देखिएगा। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए और उसके पास जो ऑल लिखा आता है उसको भी ज़रूर प्रेस करिए, क्योंकि उसी को प्रेस करने से आपको आगे आने वाले रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने मटर की टिक्की की बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस रेसिपी। चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं अपने मटर के भल्ले की रेसिपी। तो इसके लिए हमने ये करीब 100 ग्राम करीब मटर के दाने हैं छिले हुए, ये ले लिए हैं। उनको हम हाफ बॉईल करेंगे, पानी में डाल रही हूँ मैं। और इसमें मैं थोड़ा सा ये हाफ टी स्पून नमक डाला है, जिससे ये जल्दी गल जाएंगे। और इनको मैं ढक के रख दूँगी। आप चाहें तो प्रेशर कुकर में भी इसको बॉईल कर सकते हैं, लेकिन प्रेशर कुकर में होता क्या है, जल्दी बहुत ज़्यादा गल जाते हैं ये। जब तक हमारे मटर के दाने गल रहे हैं, जब तक हम आलू कद्दूकस कर लेते हैं। तो ये मैंने सात से आठ आलू लिए हैं, इनको मैं ग्रेट कर लूँगी। देखिए फ्रेंड्स, अब ये हमने आलू को ग्रेट कर लिया है और इसमें अब ये फोर टेबल स्पून अरारोट है या कॉर्नफ्लोर, आप कुछ भी डाल सकते हैं। तो ये मैंने इसमें डाल दिया है और ये वन टीस्पून नमक है, ये मैं डाल दूँगी और इसको हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। Four to five tablespoon आपको इसमें ये डालना है कॉर्नफ्लोर या अरारोट। आप देख लीजिएगा टिक्की, एक बार मैं आपको दिखा दूंगी किस टाइप का अपना आलू होना चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, अब ये हमने आलू और ये कॉर्नफ्लोर या अरारोट जो भी आप डालें उसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। और अब इसमें हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे इसको स्मूथ करने के लिए, जिससे कि ये जो मिक्सचर है वो स्मूथ हो जाए, चिपके नहीं हाथों में जब हम टिक्की बनाएं। इसको यूपी की तरफ, आगरा की तरफ भल्ला भी कहते हैं। तो इसको हम अच्छे से, ये देखिए स्मूथ हो गया ऑयल डालने से ये। अब जब हम इसके टिक्की बनाएंगे तो ये हाथ में चिपकेगा नहीं हमारे। देखिए फ्रेंड्स, अब ये जो हमारे मटर के दाने थे वो भी गल चुके हैं। देखिए इस तरीके के हमें, ये देखिए गल रहे हैं ये, मतलब हाथ से दबाने पर ये प्रेस हो रहे हैं। बस इसी तरीके के हमें बॉइलिंग ये मटर के दाने चाहिए। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और मैंने यहाँ पे एक स्टेनर रख लिया है, उसमें मैं उसको डाल दूँगी।
फ्रेंड्स देखिए, अब ये मैंने मटर के दाने स्टेरर में डाल दिए हैं और इसमें जितना भी पानी है, एक्स्ट्रा पानी है, वो निकल जान देंगे हम इसे। Five to ten minutes rest करने के लिए रख देंगे। और ये जो मैंने मिक्सचर बनाया था आलू का, उसको अब मैं इसके पेड़े बना लूँगी। तो हाथ पे ऑयल लगा के जिस भी साइज़ में आपको चाहिए, छोटे बड़े, उस साइज़ में आप इसके पेड़े बना लीजिए इस टाइप से। और अभी हम इसके अंदर मटर की फिलिंग करेंगे। तो इस टाइप से आप पेड़े बना के रख लीजिए उसके जब तक मटर ठंडी हो रही है। और फ्रेंड्स एक बात आप याद रखिएगा, जब आप आलू लें बॉयल तो वो आप टिक्की बनाने से कुछ देर पहले, एक से डेढ़ घंटा पहले या दो घंटा पहले आप बॉयल कर लें। क्योंकि अगर एकदम से आप गर्म आलू ले लेंगे तो फिर वो आपकी टिक्की जो है अच्छी नहीं बनेगी, एकदम क्रिस्पी नहीं बनेगी, क्योंकि वो आलू जब आप उसकी फिलिंग करेंगे तो वो फट जाएगी। इसलिए थोड़े आप आलू की टिक्की बनाने ये मटर की टिक्की बनाने के लिए आलू जो लें वो पहले ही बॉईल करके रख लें। इस तरीके से हम पेड़े बना लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अब ये जो हमारे मटर के दाने हैं इनमें से पानी बिल्कुल निकल गया है और इसको हम एक मिक्सिंग बोल में डाल लेंगे और इसको हम थोड़ा सा चम्मच से प्रेस कर देंगे इस तरीके से। फ्रेंड्स अब ये देखिए मटर को हमने मैश कर दिया। ज़्यादा एकदम से मैश नहीं करना है। देखिए दरदरा दिखाई दे रहा है, दाने भी दिखाई दे रहे हैं, तभी थोड़ा सा कुरकुरापन और क्रिस्पीनेस आएगा। अगर आप बिल्कुल मैश कर देंगे तो वो अच्छी नहीं लगेगी। अब इसमें हम मसाले डालेंगे। तो ये सबसे पहले मैं नमक डाल रही हूँ, वन टीस्पून है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिएगा, क्योंकि हमने जो टिक्की के लिए आलू का जो मिक्सचर बनाया था उसमें भी डाला था हमने नमक। और ये वन टीस्पून धनिया पाउडर है। उसके बाद ये हाफ टी स्पून मिर्ची पाउडर है, हाफ टी स्पून गरम मसाला है, उसके बाद ये वन टीस्पून अमचूर पाउडर है। उसके बाद ये मैंने अदरक के इंच, एक इंच के टुकड़े को हल्का हल्का ग्रेट कर लिया है, मतलब महीन ग्रेट कर लिया है। और ये एक मिर्ची है, हरी मिर्ची, जिसको मैंने महीन महीन काट लिया है। ये सारे मसाले हम इसमें डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। कि फ्रेंड्स मैंने ये जो अपनी मटर का मसाला है उसको अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है मसाले उसमें सारे। और अब मैंने हाथों में ऑयल लगा लिया है और इस तरीके से मैं एक आलू के पेड़े को उठाऊँगी और इस तरीके से मैं इसमें गैप बनाऊँगी। जिस तरीके से हम कचौरी की फिलिंग करते हैं उसी तरीके से मैंने इसको फ्लैट कर लिया है। और फ्लैट करने के बाद मैं इसमें वन टू टू स्पून जो मेरा मटर का मसाला है वो इसमें फिल कर दूँगी और इस तरीके से मैं इसको पैक करूँगी। ये देखिए, और ये हमें बहुत अच्छे से पैक करना है। अगर ज़रा सा भी कहीं से खुला रह गया तो वो आपका मटर का मसाला जो है वो निकल जाएगा। ये देखिए, इस तरीके से पूरा हमें इसको पैक करना है। इसी तरीके से मैं आपको एक और बता देती हूँ। इस तरीके से इसमें हम गैप बनाएँगे और ये हमने थोड़ा सा यहाँ पे मिक्सचर रखा। फिर इसको जिस तरीके से हम कचौड़ी भरते हैं, उस तरीके से इसको पैक कर देंगे। इसी तरीके से हमें सारे जो मटर की टिक्की के पेड़े हैं वो तैयार करने हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये तवा हीट के लिए रख दिया था, प्री हीट हो गया ये। आपके पास ऐसा तवा नहीं हो तो कोई बात नहीं, आप नॉन स्टिक तवा या नॉन स्टिक पैन भी ले सकते हैं या जो प्लेन तवा घर पे होता है वो भी ले सकते हैं। ये मेरा थोड़ा तवा बड़ा है, इस पर मैं ऑयल डाल रही हूँ। ये मैंने दो से तीन टेबल स्पून ऑयल डाला इस पर और एक बार मैं इसके चारों तरफ़ भी ये ऑयलिंग कर दूँगी जिससे कि अपनी जो टिक्की है वो चिपकेगी नहीं। ये मैंने ऑयलिंग कर दी है इसकी चारों तरफ़। अब इसके बाद मैं इसमें ये टिक्की डालूँगी। आप, मैंने ऑयल लिया है, आप देसी घी भी यूज़ कर सकते हैं, जो आपको करना हो, जो आपको पसंद हो वो आप यूज़ कर सकते हैं। और इस वक्त पे हम थोड़ा सा हाई रखेंगे फ्लेम को, थोड़ा सा ये नीचे से सिक जाएँगे जब इसको हम मीडियम टू लो करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अब ये जो हमारी आलू मटर की टिक्की है वो एक तरफ़ से काफ़ी हद तक सिक गई है, तो इसको हम एक बार पलट लेंगे। और पलटते समय आप एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि एक साइड यहाँ से आपको पकड़ना है, चाहे आप इसके लिए नाइफ ले लीजिए या चम्मच ले लीजिए कोई भी, तब पकड़िए, नहीं तो घी या जो ऑयल है वो आपके ऊपर उछल के आएगा। तो इस तरीके से हम इसको पलट देंगे और अब हम मीडियम टू लो फ्लेम कर देंगे, जिससे ये लो फ्लेम पे बहुत क्रिस्पी और बहुत अच्छे सिक के आएँगे। ये देखिए फ्रेंड्स, अब ये जो हमारी मटर की टिक्की है वो दोनों तरफ़ से सिक, नीचे से भी सिक गई है। इसको हम पलट देंगे। ये देखिए कितना प्यारा कलर आया है इसका। और इसको पलटने के बाद हम इसको, क्योंकि हम ये साइड नहीं सिकी है अभी इसकी, तो हम एक काम करेंगे, इसको इस तरीके से प्रेस करेंगे कस के पकड़ के, तो ये जो साइड है ये भी सिक जाएगी। इस तरीके से आपको प्रेस करना है।
और इसमें थोड़ा सा हम ऑयल और डालेंगे, क्योंकि इसको सिकने में थोड़ा ऑयल या जो भी घी आप यूज़ कर रहे हैं वो ज़्यादा ही लगता है। तो ये हमने डाल दिया और इसको हम अभी इधर से भी ये सिक जाएगी पूरी, मैं आपको दिखाऊँगी। फ्रेंड्स, अब ये जो भल्ले हैं, ये देखिए यहाँ साइड से भी सिक रहे हैं। ये देखिए साइड से सिक गए हैं। इसी तरीके से हम सारे बदल के देखेंगे। ये देखिए तो आपकी जो टिक्की होगी वो चारों तरफ़ से एक जैसी सिकी होगी, कहीं से भी कच्ची नहीं लगेगी आपको। देखिए फ्रेंड्स, अब ये जो हमारी मटर की टिक्की है, देखिए आप देख सकते हैं चारों तरफ़ से एक जैसी सिक गई है। मैं आपको एक पलट के भी दिखा देती हूँ। ये देखिए चारों तरफ़ से एकदम बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही कुरकुरी अपनी टिक्की सिक के तैयार हुई है। तो जैसे जैसे सिकती जाएँगी हम इनको निकालते जाएँगे। फ्रेंड्स, ये हमारी टिक्की सिक के तैयार है और ये देखिए कितनी क्रिस्पी सिकी है। मैं आपको इसकी साउंड भी एक बार सुना देती हूँ कितनी क्रिस्प है इसमें। ये देखिए, और अब इसको हम बस सर्व कर देंगे। तो मैं एकदम ट्रेडिशनल तरीके से सर्व करती हूँ इसको। या तो आप दोने में या इस तरीके के कुल्हड़ बाज़ार में इस तरीके के सकोरे मिलते हैं, तो इस तरीके से आप तोड़ के और इसको यहाँ रखिए और इसके ऊपर हम डालेंगे ये हरी चटनी। और ये हरी चटनी और इमली की जो मीठी चटनी होती है उसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप देख सकते हैं दोनों चटनियों का लिंक। तो ये देखिए हमने इसको कर दिया सर्व और अब ये आपकी टिक्की तैयार है, मटर की बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी टिक्की। तो ये मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा और पसंद आए तो शेयर करिएगा। Thank you.